Hi friends, I am Bhagyashree, welcome to cook with Shagun. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे black currant ice cream, जो देखने में तो बहुत सुंदर लगती है, उसका कलर भी बहुत ही अच्छा होता है और टेस्ट में वो थोड़ी सी स्वीट और टेंगी होती है। तो चलिए हम इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे जो लाल रंग का बटन है उसको प्रेस करिए और उसके बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी प्रेस करिए। इससे क्या होगा कि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक तिहाई कप black currant लिया है और ये आपको इजीली कोई भी किराना स्टोर पे मिल जाएगा। इसको मैंने आधे कप पानी में एक घंटे के लिए सोक कर लिया था, भिगो दिया था। इससे क्या होगा कि इसके अंदर जो बीज है वो हम इजीली उसको निकाल सकते हैं। इस बीज को हमें icecream में नहीं चाहिए क्योंकि हमें इसका एक क्रश बनाना है। तो ये icecream हम बनाएंगे black currant से। और आपको बता दूं, black currant है वो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, वो कई बीमारियों से हमें बचाता है। तो चलिए बनाते हैं इस icecream को। मैंने उसको भिगो दिया था black currant को। अब उसके अंदर जो बीज है मैं सब बीज उसमें से निकाल दूंगी।
इसी तरह से मैं सारे बीज को निकाल के एक साइड कर दूंगी। जो ये black currant है उसको मैंने एक पैन में ट्रांसफ़र कर लिया है और उसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा पानी। जो पा, ये पानी है जो जिसमें मैंने सोक किया था वही पानी है। उसमें तो मैं चार पाँच टेबलस्पून, चार पाँच जो बड़ी चम्मच है वो पानी ले लूँगी और गैस की फ्लेम मैं ऑन कर दूँगी। इसको हम सबसे पहले गैस को हम लो फ्लेम रखेंगे। लो फ्लेम में इसको पकाते रहेंगे। चार पाँच मिनट तक हम इसको पकाना है, जिससे क्या होगा कि ये black currant है वो एकदम थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए बहुत ही अच्छा इसका कलर उभर के आया है और वो थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो गई है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, मैं यहाँ पे sugar डालूंगी। यहाँ पे मैंने टू टेबलस्पून, दो बड़े चम्मच sugar लिया है और इसको अच्छी तरह से मिलाऊंगी और sugar को इसमें पिघल जाने दूंगी, मेल्ट हो जाने दूंगी। और इसको अभी हमें दो तीन मिनट और पकाना है।
तो हमारी black currant है वो बिल्कुल पक चुकी है। तो अब मैं क्या करूँगी, मैशर की मदद से उसको थोड़ा सा मैश कर लूँगी। इससे क्या होगा कि जो बड़े बड़े हमें दिख रहे हैं black currant वो थोड़े से क्रश हो जाएंगे, तो इसका क्रश बहुत ही icecream में अच्छा लगेगा, वरना ये मोटे मोटे रह जाएंगे तो हमें खाने में थोड़े अच्छे नहीं लगते हैं। तो एकदम क्रश कर लेंगे हम इसको मैशर की मदद से। क्रश जो है रेडी हो चुका है। तो हम गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे और उसको एकदम ठंडा होने देंगे। उसके बाद ही हम इसका उपयोग करेंगे icecream में। तो हम इसको एक साइड रखते हैं अभी और दूसरी तरफ हम हमारा icecream का जो बेस है वो तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप whipping cream ली है, एकदम ठंडी वाली whipping cream चाहिए हमें, जो 250 ml है। तो मैंने यहाँ पे उसको फूड प्रोसेसर में बीट किया है। अगर आपके पास बीटर हो तो आप उसमें भी बीट कर सकते हो।
अगर आपको देखना है कि फूड प्रोसेसर में whip cream को, whipping cream को कैसे व्हिप करते हैं तो उसका फुल डिटेल वीडियो मेरी यूट्यूब चैनल पे है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं।
इस क्रीम में हम जो हमने black currant crush बनाया था वो हम डाल देंगे, पूरा का पूरा डाल देंगे। उसमें से मैंने एक चम्मच रहने दिया था ऊपर टॉपिंग के लिए। उसके बाद मैं फ्रूट प्रोसेसर को चला लूँगी, जिससे क्या होगा कि जो हमारा क्रश है वो अच्छी तरह से क्रीम में मिक्स हो जाए। उसके बाद मैंने दो तीन ड्रॉप्स ऑफ मैंने purple colour डाला है, इससे icecream का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो हमारा icecream का जो black currant icecream है वो एकदम बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसको एक एयर टाइट डब्बे में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो मैंने एक चम्मच black currant crush रखा था साइड में, उससे मैं उसको ऊपर से डेकोरेट कर रही हूँ। अगर आपने नहीं रखा हो तो आप, आपने जो ये black currant भिगो के रखा था उसमें से एक चम्मच निकाल दीजिए, आप उससे भी उसको डेकोरेट ऊपर कर सकते हो। वो क्या होता है कि वो देखने में लुक वाइज बहुत ही अच्छा दिखता है। यहाँ पे मैंने क्लिंग रैप को रैप कर लिया है और उस डब्बे के ढक्कन को ढक के उसको मैं फ्रीज़र में रख दूँगी सात से आठ घंटे के लिए, या आप पूरी रात भी उसको रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि हमारी icecream बहुत अच्छी तरह से जम जाएगी।
सात आठ घंटे के बाद हम icecream को सर्व करेंगे। तो हमारी black currant icecream एकदम बहुत ही अच्छी तरह से जम चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए और लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स ग्रुप में उसको शेयर करें।